जैसे नदी पे बना हुआ बांध जलधारा को, साल भर के जलधारा को हमारे लिए रोक कर रखता है ताकि हम उसे बिजली पैदा कर सकें और अपने उपयोग में ला सकें। उसी प्रकार यह हथेली में बहुत सारी समस्याएं मुझे दिख रही हैं, लेकिन इनका मंगल पर्वत अकेले, आज हम इस हथेली में देखेंगे कि मंगल का पर्वत, मंगल का जो पराक्रम है वो कितना सशक्त होता है। नमस्कार दोस्तों, श्री गणेशाय नमः, ओम हम हनुमते नमः। माता वाणी की सरस्वती देवी की कृपा से मैं इस हाथ का विवरण विवेचन करूंगा। सब सबसे पहले हम इस हाथ में मंगल का पराक्रम को देखते हैं। बहुत तगड़ा है, बहुत तगड़ा मंगल बना हुआ है। व्यक्ति का कद, काठी और मांसपेशियां बहुत सारी इसके शरीर में हैं। ऐसे मंगल व्यक्ति को प्रेरित करते हैं स्पर्धा कराने में, व्यायामशाला ले जाते हैं और हर मुसीबत से लड़ने का साहस देते हैं। मंगल ग्रहों के सेनापति हैं और बहुत उग्र ग्रह हैं। मंगल इनका साथी है। मंगल पे बनने वाली कुछ लाइंस देखिए, ये पावर लाइन, ये इसकी ऊर्जा को बढ़ा देती है। इनके हाथ में मंगल पर्वत से संजीवन लाइन भी निकल रही है, जो व्यक्ति को हर तरीके की समस्या या समस्याओं का जाल उससे बचकर व्यक्ति को निकाल देती है। जैसे भगवान लक्ष्मण को शक्ति लग जाने के बाद जब सारी आशाएं ख़त्म हो गई थी, लेकिन वो फिर भी उठ के खड़े हो गए। यह है मंगल की ताकत। और मंगल पर्वत से निकलने वाली ये संजीवन लाइन इनके जीवन की नियमितता को बरकरार रखे हुए हैं। बनने वाला है यहाँ पे आयताकार कुछ रेक्टेंगल्स बने हैं, कुछ स्क्वायर्स भी हैं। इनको भूस्वामी जरूर बनाएंगे जीवन में। इनकी अपनी संपत्तियां होंगी अचल।
आइए आरंभ करते हैं गुरु पर्वत से। यह इनका गुरु पर्वत है। औसत औसत से छोटा बना हुआ है। जब गुरु का पर्वत औसत से छोटा हो जाए तो गुरु तत्व की हमारे जीवन में कमी हो जाती है। आचार्य बृहस्पति को आकाश तत्व दिया गया है। आकाश तत्व ही सबसे बड़ा तत्व है पांच तत्वों में, और चारों तत्व बाकी के, जिसमें अग्नि है, पृथ्वी है, वायु है, जल है, ये सब समाहित होते हैं। गुरु का पर्वत यदि इस प्रकार छोटा हो जाता है तो उसकी पावर कम हो जाती है। हमको सामाजिक सम्मान, वैवाहिक जीवन और नई नई जो प्राप्तियाँ होती हैं उसको मिलने में, सुचारू रखने में परेशानियाँ होती हैं। कुछ इसके अंदर मेरे को यहाँ पे एक वर्ग भी बन बना हुआ दिख रहा है, जो कहीं ना कहीं कुछ शक्तियाँ इस गुरु पर्वत को दे रहा है। गुरु पर्वत छोटा है और दबा हुआ है, तो हम इसे उन्नत नहीं मान सकते हैं। तो यहाँ पे एक पहली समस्या आ रही है इस जातक के हाथ में। गुरु पर्वत की उंगली, जिसे हम तर्जनी कहते हैं, शनि उंगली की तरफ झुक गई है। पारिवारिक समस्याएं और धर्म की और व्यक्ति का रुझान, ये दोनों चीज़ साथ साथ परस्पर बढ़ाती है। व्यक्ति को भक्ति में, भक्ति की ओर आकर्षित करती है। ऐसी लाइन, ऐसी उंगली झुकी हुई यह इंगित करती है कि व्यक्ति धर्म की ओर बढ़ेगा। इसी उंगली पे बनने वाले, इसी उंगली पे बनने वाली कुछ लाइन जो ऊपर के पोरवे पे मुझे दिख रही है, यह दिखाती है कि अभी हाल ही में उन्होंने काफ़ी नुकसान इस व्यक्ति ने उठाया है। ऊपर वाले पोरवे पे एक भी लंबवत लाइन नहीं होनी चाहिए, ऐसा ज्योतिष विज्ञान कहता है। आइए इनका शनि पर्वत देखते हैं। उंगली की लंबाई बहुत अच्छी है, पर्वत भी अच्छा आकार लिए हुए हैं, लेकिन ऊपर से उन्नत है। यदि हम नीचे से गोला करें तो दबा हुआ है।
तो शनि पर्वत की बनावट कुछ मिश्रित है इसके अंदर। शनि पर्वत पे जो एक सबसे अच्छा चीज़ मुझे दिख रही है वो है एक सर्किल का निशान। यह सर्किल का निशान अभी बहुत कमज़ोर है और आने वाले ढाई वर्षों में ये तीव्र हो सकता है। शनि पर्वत पे किसी भी तरह का सर्किल बनना बहुत योग्य और व्यक्ति को तेजोमय बनाता है। मैं अगर संक्षेप में कहूँ तो ऐसे लोगों से हम भी मित्रता करना चाहते हैं, क्योंकि इनके पास कुछ ना कुछ, इनके पास हिडन टैलेंट जिसे कहते हैं, छुपी हुई प्रवीणता, ये बहुत होती है। लेकिन अगर ऊपर से हम गोला बनाते हैं तो शनि पर्वत ठीक है, थोड़ा सा हम नीचे से अगर इसको देखते हैं तो ये दब गए हैं शनि पर्वत, और साथ में एक क्रॉस का भी निर्माण हो रहा है जो बहुत खतरनाक है। ये परस्पर दो चीज़ें मैं देख पा रहा हूँ। यह मैंने कभी जीवन में नहीं देखा किसी हथेली में कि एक नकारात्मक भी बहुत तीव्रता से दिख रहा है हाथ में और सकारात्मक भी, लेकिन सकारात्मक को उदय होने में अभी ढाई साल लगेंगे। तो ये इनकी दूसरी समस्या हो, यहाँ पे हमें काम करना है। आइए सूर्य पर्वत पे। सूर्य पर्वत अनियमित है और दबा हुआ है, अर्थात विस्तार में इनको हमेशा इन्होंने बहुत सारी समस्याओं का सामना किया है और अभी भी कर रहे हैं। अगर हम बहुत सूक्ष्म से देख, सूक्ष्मता से देखें तो एक यहाँ पे भी एक क्रॉस का साइन मुझे दिखाई दे रहा है, लेकिन फिर अगर हम देखें तो मुझे एक यहाँ त्रिभुज बना हुआ जो सकारात्मक ऊर्जा की ओर दृष्टि डाल रहा है, लेकिन मैं फिर भी कहूँगा कि यहाँ पे क्रॉस का चिन्ह ज़्यादा दृष्टिगत है, बड़ा क्रॉस बना हुआ है। यदि हम इस छुपे हुए त्रिभुज की ऊर्जा को प्राप्त करना चाहते हैं तो हमको यहाँ पे कुछ उपाय करना होगा। जीवन में विस्तार, संपत्तियों का विस्तार आपको अचानक मिलेगा, लेकिन जब तक ये क्रॉस है तब तक वो सफलता हमारे क-, हमारे पास नहीं आ पाएगी। अब आइए इनके बुध पर्वत पे, जो इनका व्यावसायिक पर्वत है। पर्वत दबा हुआ है, इस पर भी एक क्रॉस का निशान है। बुद्धि, वाणिज्य, हमारी बुद्धि और हमारे व्यापार व्यापार का जो तत्व जिसे हम कहते हैं वाणिज्य, जहाँ से हम पैसा कमाते हैं और अपना कार्य करते हैं, ये पूरी तरह दबा हुआ है और क्रॉस का निशान है। कोई मुझे लंबवत रेखा नज़र नहीं आ रही है, मुश्किल से वो क्रॉस की ही रेखा है जो एक लंबवत लाइन बना रही है, लेकिन वो क्रॉस में काउंट होगी। वैवाहिक क्षेत्र से एक रेखा निकलकर नीचे की तरफ आ रही है, जो जो क्रॉस का ही एक, क्रॉस की ही एक लाइन है। वैवाहिक पर्वत के, जब भी वैवाहिक पर्वत, हम हम बुध पर्वत के इस क्षेत्र को विवाह से जोड़कर देखते हैं। इस क्षेत्र से लाइन का एक एक लाइन का निकलकर नीचे की तरफ आना ये इंगित करता है कि इस जातक को अपनी पत्नी का बहुत ख्याल रखना पड़ेगा, जो उनके नर्वस सिस्टम से जो जुड़ी हुई चीज़ें हैं उसका उन्हें बहुत ख्याल रखना पड़ेगा। क्योंकि मैं यहाँ पे इनकी पत्नी को डिप्रेशन और कुछ रहस्यमय जो बीमारियाँ हो सकती है जुड़ी हुई हमारे स्नायु तंत्र से, यह मैं देख पा रहा हूँ। तो इनको अपनी पत्नी का बहुत ख्याल रखना चाहिए, इसका भी मैं उपाय दूंगा। यह इनके हाथ में चौथी समस्या मुझे दिख रही है। इनका अपर मंगल ये वीक पड़ गया है और यहाँ पे बहुत सारी कुछ लाइनें डेवलप हो गई हैं। ये देखिए, उच्च मंगल बाह्य मंगल सामाजिक पराक्रम को दिखाता है। कोर्ट कचहरी थाना, उसमें हमें क्या जीत मिल सकती है, लिटिगेशंस, प्रोसिक्यूशंस, इन सब में हमें इन इन सब की दुनिया हमें बताता है और उन्नत बना हुआ पर्वत हमको जीत दिलाता है। लेकिन यहाँ पे मैं उन्नत नहीं देख पा रहा हूँ, तो निसंदेह इनको बहुत सारी प्रॉब्लम हो सकती है। समाज में इनके काफ़ी दुश्मन हो सकते हैं। स्पर्धिक हम अगर कहें तो आजकल कोई ऐसा दुश्मन नहीं होता है, लेकिन हाँ स्पर्धी ज़रूर होते हैं। स्पर्धा जब व्यापार में बढ़ जाती है, किसी चीज़ में बढ़ जाती है, तो जलनवश व्यक्ति दुश्मन भी बन बन जाता है। ये वाली समस्याएं इनको यहाँ देखने को मिली होंगी। साथ में बहुत सारी रेखाएं जो चंद्र पर्वत से निकल रही हैं और इस ओर इनके अपर मंगल पे जा रही है। चंद्रमा को थोड़ा सा और देख लेते हैं तो बहुत सारी चीज़ें समझ में आ जाएगी। चंद्रमा का आकार स्वरूप पूरी तरह बिगड़ा हुआ है, जगह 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 यहाँ गड्ढे बने हुए हैं और अनियमित लाइन यहाँ वहाँ किसी भी दिशा में भाग रही हैं। पीड़ित मन, चंद्रमा का खराब होना, जो व्यक्ति सुबह सुबह अगर जल्दी नहीं उठ सकते, जिनको बिस्तर को छोड़ने में बहुत सारी समस्याएँ होती हैं, ऐसे व्यक्तियों का चंद्रमा सबसे पहले पीड़ित होता है। इनको चंद्रमा का तो बहुत विशेष ख्याल करना, चंद्रमा हमारे जीवन के करीब सत्तर परसेंट से ज़्यादा विषयों पर अधिकार रखता है। कुंडली में इसे 25 परसेंट के 20 से 25 परसेंट इसकी इसे पावर दिया गया है। चंद्रमा का खराब होना 20 से 25 परसेंट हमारी कुंडली और हमारे जीवन को प्रभावित करता है नकारात्मक तरीके से। यहीं से निकलने वाली इनकी एक जो लाइफ लाइन में देख पा रहा हूँ, इसकी जड़ बहुत सारी बहुत सारी जगह प्रॉब्लम लिए हुए है। तो मैं ये बिल्कुल दावे से कह सकता हूँ कि आरंभिक वर्षों में जब ये व्यवसाय की ओर, जब ये कर्म की ओर बढ़े होंगे तो इनको बहुत संघर्ष करना पड़ा होगा। हालांकि मैं ये सूर्य की उंगली और बुध की उंगली, इसके बीच में मैं कुछ प्राप्तियां देख पा रहा हूं जो इनको अपने फोर फादर से मिली ही होंगी। ये प्रताप दिखा रहा है। अब इनका मनी ट्रायंगल, इनको क्या, ये इनका मनी ट्रायंगल बन रहा है और आप ही खुद समझ सकते हैं कि किस अनियमित तरीके से ये बना है। नीचे की लाइनें सब टेढ़ी हैं और मंगल पहले ही पीड़ित है, तो व्यक्ति का व्यापार, व्यक्ति का धन संग्रह वर्तमान स्थिति जो बता रही है उसमें तो बिल्कुल नज़र नहीं आ रहा है। साथ में निकलने वाली कुछ व्यापारिक रेखाएं तो हैं, लेकिन ये नुकसान ही कराएंगी। व्यापार रेखाएं तो हैं लेकिन ये नुकसान ही कराएंगी और रेखाएं अनियमित है, ये देखिए अनियमित है। और इस एरिए में सबसे ज़्यादा डेटोरेशन है। केतु पूरी तरह पूरी तरह बिगड़ चुके हैं, तो जो अकस्मात आकस्मिक लाभ इनको मिलना चाहिए, इन्होंने महसूस किया होगा कि कुछ बड़े लाभ इनके हाथ को छू कर निकल जाएंगे और इन्हें प्राप्त नहीं हो पाएंगे। यहाँ पे केतु को भी, केतु में भी बहुत सारा काम करना है। केतु पर्वत पे मणिबंध अगर हम देखें, मणिबंध की लाइनें अच्छी हैं, लेकिन केतु के पास जो नीचे की एक जो हथेली की बहुत बेस लाइन होती है वो कट रही है। ये बेस लाइन नहीं कटना चाहिए। बेस लाइन कटने से हमें बहुत सारे तरह तरह के नुकसान उठाने पड़ते हैं। आइए इनका शुक्र पर्वत देखते हैं।
खूबसूरत अवस्था में है, उन्नत है, व्यक्ति ज़रूर खूबसूरत होंगे। और यही नहीं, इतना नाशपाती के आकार का शुक्र पर्वत बनना ये समस्त पारिवारिक सदस्यों को भी सुंदर बनाता है। इस बात का, इस बात का, इस बात को निश्चित करता है। इस पे दौड़ने वाली बहुत बारीक लाइन, मैं थोड़ा और फोकस करता हूँ, बहुत सारी लाइनें चिंता की, फिक्र की, ये इनके पर्वत पे चल रही है। और इन लाइनों से चलने से कहीं-कहीं गुणवत्ता में शुक्र पर्वत, ये देखिए यहाँ पे, ये यहाँ पे गड्ढा बन रहा है। एक अच्छी गुणवत्ता की वस्तु में यदि दाग लग जाए तो ये आज हमको शुक्र पर्वत में दिख रहा है कि सब कुछ सुंदरता होते हुए भी, उच्च भोग, कला, ये सब जातक की किस्मत में होते हुए भी ये चिंता की लाइनें, बहुत सारी लाइनें हैं, अनगिनत लाइनें हैं, ये इन्हें प्राप्त नहीं करने दे रही हैं उच्च भोग। इसका भी मैं इनको उपाय दूंगा। अवसर की लाइनें बहुत कम, यहाँ पे जो अवसर की लाइनें बनती हैं एक भी नहीं दिख रही है मुझे। अवसरों की कमी है जीवन में। इच्छा शक्ति बहुत शानदार है, तर्क शक्ति भी बहुत शानदार है। महालक्ष्मी का योग बन रहा है अंगूठे में। ऐसा व्यक्ति कैसे भी धन कमाए, संघर्ष से कमाए, आसानी से कमाए, लेकिन अपना घर ज़रूर बनवाता है और भूस्वामी भी ज़रूर बनता है। यही चीज़ इनकी संजीवन लाइन भी दिखा रही है। वैवाहिक कष्ट की बात जो मैंने मंगल के साथ करी थी, ये वाली रेखा को, माफ़ कीजिए, ये वाली रेखा से जिसने लाइफ लाइन को, माइंड लाइन को और हृदय की रेखा को काट दिया है, वैवाहिक जीवन में दुख देती हैं किसी तरह, क्योंकि यहाँ से भी इनकी पत्नी के स्वास्थ्य में मुझे कमजोरी दिखाई दे रही है और जो मैंने इनको एक सलाह भी करी है कि इस पर आप विशेष निगाह रखें। कुछ इनका जो सबसे ज़्यादा कंसर्न है इस जातक का, वो अपने व्यापार व्यवसाय को लेकर ही है। मैं यहाँ पे देख रहा हूँ, मैंने तो बताया कि इनका व्यापार वगैरह सब कुछ अच्छा नहीं चल रहा है। और एक बात और, किसी ने इनको शायद पन्ना पहनने के लिए बोला है। ये देखिए यहाँ पे पन्ना इन्होंने पहना हुआ है, शायद व्यावसायिक सफलता मिले। नग पहनने वाले जितने भी जातक हैं, मैं उनको बता दूं कि नग पहनने से 10 या 15% ही इफेक्ट मिलता है। व्यक्ति ये चाहे कि मैं नग पहन लूँ, आराम से सो के उठूँ, आराम से काम करूँ, अनुशासनहीन रहूँ, ऐसा उसको सफलता केवल 15% ही मिलती है। सबसे अधिक और 100% अगर सफलता मिल सकती है किसी चीज़ से तो वो है सुबह उठकर सूर्य नारायण भगवान को नमस्कार कर कर हम ग्रहों के मंत्र पढ़ें और अपना जीवन को अच्छा बनाएं। अब इस हाथ को देखने से इसमें तो बहुत सारी समस्या दिखती है, तो व्यक्ति का जो गुणवत्ता या हम जो उसे मजबूत पक्ष कहें तो वो मुझे शनि पे बनने वाला सर्कल दिख रहा है। ये इस बात का घोतक है कि व्यक्ति यदि अपने मन की संकल्प शक्ति, योजना और अनुशासन, भगवान की भक्ति को मन में धारण करके चले तो जीत निश्चित होगी। अकेले मंगल ने इनको हर प्रकार इतनी सारी समस्याओं से झेलने का और उसे झेलते रहने की शक्ति प्रदान करी है। इस बात में इनका मंगल बहुत शानदार है, बहुत शानदार है। राहु पर्वत पे मैं कुछ, यहाँ तो डिस्टरबेंस है, यदि मैं ऐसा मनाऊँ राहु पर्वत को, कुछ डिस्टरबेंस इनके जीवन में नीचे की तरफ आएगा। जैसे जैसे इनका जीवन बढ़ेगा, जैसे मैं मान लेता हूँ ये पचास है, ये पचास के आसपास है। अब इस क्षेत्र में जो समस्याएं हैं वो खड़ी हुई हैं। अब अब इनको जितनी समस्याएं इन्होंने जीवन में फेस करी थी, अब ज़्यादा समस्याएं आगे फेस करनी पड़ेगी। उपाय बहुत ज़रूरी है। मैं इनको व्हाट्सअप भी कर रहा हूँ उपाय। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी को ये वीडियो पसंद आया होगा। इसे शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। श्री गणेशाय नमः।